नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी ट्वेल्थ क्लास के विद्यार्थी ध्यान दें कि अपना जो यशोधर बाबू का जो सीरियल पाठ चल रहा है अपने, एक कहानी है ये अपने पहला ही पास्ट है, पार्ट है ये, विधान भाग सेकंड का है। ये ध्यान रखना, पाठ का नाम अपने है सिल्वर वेडिंग है और सिल्वर वेडिंग के बारे में मैं बात कर चुका हूँ। अब उसी का शेष पार्ट हम पढ़ने जा रहे हैं। तो देखिए इसमें दिया हुआ है कि अपना ये देखिए, अपने मर्यादा पुरुष किशनदास से सुनी हुई बात नहीं भूले भूल भूले हैं कि गधा पच्चीसी, गधा पच्चीसी का मतलब होता है कि जो एक अपने पशु गधा होता है उसका जो जीवन है उसको थोड़ा सा गरीब पशु है माना गया है। और जिस तरह से मनुष्य है वो भी जैसे अपनी ज़िंदगी को अगर व्यर्थ में गंवा देता है या फिर उसके वास्तविक अर्थ न लेकर के, यानी कि जीवन भर ऐसे ही छोटे मोटे कार्य करके जीवन केवल जीवन जी रहा है, बाकी जीना उसका नाम नहीं है। तो गधा पच्चीसी यानी कि एक सामान्य से भी ज़्यादा बदतर ज़िंदगी जीने की बात कही गई है। गधा पच्चीसी में कोई क्या करता है इसकी चिंता नहीं करनी चाहिए। तो बात है कि गधा पच्चीसी में कोई कुछ भी कर सकता है, यानी कि बस जीवन जी रहे हैं, क्योंकि बाद में हर आदमी समझदार हो जाता है। तो ये आदमी समझदार कब होगा? जब जिम्मेदारी आएगी। यद्यपि युवा यशोधर को विश्वास नहीं होता, तथापि किशनदा बताते हैं कि किस तरह मैंने जवानी में पचासों किस्म की खुरापात की है। खुरापात को नहीं, व्यर्थ कार्य करना या खुरापाती कोई भी इस तरह से। बात करें इसमें कि ककड़ी चुराना, गर्दन मोड़ के मुर्गी मार देना। तो ये देखो एक बात करें खुरापाती जो से व्यर्थ के कार्य किए उन्होंने। किसने? किशनदा ने। पीछे की खिड़की से कूद कर सेकंड शो सिनेमा देख आना कौन एक कर्म ऐसा है जो तुम तुम्हारे इस किशनदा ने नहीं देख कर देखा है। तो सीधी सी बात है कि ये किशनदा अपनी पहले की बातें बताकर यशोधर पंत को कुछ सिखाना चाह रहे हैं। जिम्मेदारी सर पर पड़ेगी तब सब अपने आप ही ठीक हो जाएंगे, ऐसा किशनदा सोचते थे कि जब कोई भी इंसान है उसके सिर पर जिम्मेदारी पड़ती है, जैसे मान लो आप लोगों के लिए मान लो एग्जाम सिर पे आ जाते हैं तो आप बहुत जल्दी सीरियस होकर पढ़ाई कर लेते हैं, और जब एग्जाम थोड़े दूर रहते हैं तो हम कार्य थोड़ा शिथिलता से करते हैं। यह भी किशनदा से विरासत में मिला हुआ है एक फिक्रा है। तो विरासत का मतलब समझते हैं ना कि भाई जैसे जो हमारे माता पिता के गुण होते हैं, सोच समझ होती है, वो हमारे पास आ जाती है, हमारे अंदर आती है, उसे हम कहते हैं विरासत में मिला हुआ गुण है। फिक्रा एक ये तकिया कलाम एक बात होती है जिसे यशोधर पंत बाबू अक्सर अपने बच्चों के प्रसंग में दोहराते हैं। उन्हें कभी-कभी लगता है कि अगर मेरे पिता तब नहीं गुजर गए होते जब मैं मैट्रिक में था तो शायद मैं भी गधा पच्चीसी के लंबे दौर में गुजरता। तो एक समझने वाली बात यह है प्यारे विद्यार्थी यहाँ पे कि यशोधर पंत के जो पिताजी हैं वो जब ये टेंथ क्लास में थे, मैट्रिक एंड टेंथ क्लास है, यूपी बिहार में अपन अपन टेंथ बोलते हैं, सेकेंडरी बोलते हैं, इनके यूपी बिहार साइड में ये मान लें अलग, जैसे उत्तराखंड की बात करें, अन्य स्टेट की बात करें तो वहाँ पे कुछ लगभग इसको मैट्रिक बोलते हैं, ठीक है। चलिए ध्यान रखें। तो मैट्रिक यानी दसवीं क्लास में जब यशोधर पंत थे तो उनके पिताजी का देहांत हो गया, और देहांत होने पर इन पर जिम्मेदारी, अगर जिम्मेदारी आने से ही समझदार होगा, नहीं तो गधा पच्चीस अर्थात जैसा जीवन चल रहे थे गधे को इतना वो चिंता या फिक्र नहीं रहता जितना पर पेट भर गया ठीक है आगे चल पड़ते हैं। तो ये एक सामान्य ज़िंदगी है। जिम्मेदारी पर सर पर जल्दी पड़ गई तो सारी जिम्मेदारी जिम्मेदार आदमी बन गए। जब तक बाप है तब तक मौज कर लें। ये एक लाइन है कि माता पिता जब तक आपके साथ रहते हैं आप आसानी से मतलब जीवन को अच्छा से बड़े जीते हैं। लेकिन सोचो माता पिता के रहते अगर हम समझदार हो जाएं तो उस पर सोने पर सुहागा हो जाता है। लेकिन अक्सर क्या होता है कि हमें कमाने की या किसी प्रकार की टेंशन रहती नहीं है, तो केवल हम अपनी मौज मस्ती वाली ज़िंदगी को जीते हैं। तो माता पिता के साथ रहते हुए भी हम क्या करते हैं कि जिम्मेदारी से मुंह मोड़ लेते हैं, यानी कि एहसास नहीं हो पाता है। लेकिन जब पूरी जिम्मेदारी हमें निभानी पड़ती है तब जाके हमें एहसास होता है। यह बात यशोधर जी कभी कभी तजिया तंजिया करते थे, अर्थात बोला करते थे, लेकिन कहते हुए उनके चेहरे पर जो मुस्कान खेल जाती है अर्थात आके चली जाती थी, पर बच्चों पर यह प्रकट करती है कि बाप को उनका सनाथ होना। बात करें हैं कि सनाथ को मतलब जिसके माता पिता साथ में होते हैं उन्हें सनाथ कहा जाता है, और गैर जिम्मेदार होना कुछ कुल मिलाकर अच्छा लगता है। तो ये जो बच्चे हैं इन्हें क्या है कि भाई सनाथ हैं ये, लेकिन गैर जिम्मेदार हो चुके हैं। बात करें यशोधर पंत बाबू जो हैं कभी कभी मन ही मन स्वीकार करते हैं कि दुनिया में भी बच्चे उनके अधिक सुलझे हुए हो सकते हैं, अर्थात कोइयों के, और ये बात लगभग हर व्यक्ति को लगता है कि दूसरे के बीबी हैं बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा समझदार होंगे, लेकिन यशोधर पंत को लगता है कि उनके भी बच्चे थोड़े अलग हैं। लेकिन दो के चार करने वाली दुनिया ही उन्हें मंजूर है जो उसकी रीत मंजूर करे। अर्थात कुछ ऐसी दुनिया के लोग होते हैं जो दो के चार करते हैं तो लाभ करते हैं। दुनियादारी के हिसाब से बच्चों का यह कहना सही हो सकता है कि बच्चा बब्बा ने, बब्बा ने ये यशोधर पंत के लिए आया, बब्बा ने डीडीए फ्लैट के लिए पैसा न भर के भयंकर भूल की। बच्चे जो हैं माता पिता को कोसते हैं क्योंकि बच्चे कह रहे हैं कि जो उनके पिताजी बब्बा हैं या यशोधर पंत हैं उन्होंने डीडीए, डीडीए का मतलब है कि वहाँ पे कोई एक फ्लैट है, उन फ्लैट के से वही पैसे देकर रजिस्ट्रेशन करवाया जा रहा है, तो उनके यशोधर पंत ने कभी इस फ्लैट को बुक नहीं करवाया, पैसा नहीं बचा इसके लिए। और समहाउ यशोधर बाबू को किशनदा की उक्ति अब भी जचती है, मूर्ख लोग मकान बनाते हैं सयाने उनमें रहते हैं। ये लाइन आपके एग्जाम में आ सकती है कि मूर्ख लोग मकान बना के खड़ा कर देते हैं और शाणे लोग है ना उसमें किराया देकर रह लेते हैं। तो ये किशनदा की उक्ति है और जो याद किसको रहती है, ये रहती है अपने यशोधर बाबू पंत को। अर्थात मकान चाहते नहीं, केवल किराए में रहना चाहते हैं। जब तक सरकारी नौकरी तब तक है सरकारी क्वार्टर, रिटायर होने पर गांव का पुश्तैनी घर, बस यही बात इनके दिमाग में। तो सीधी सी बात है प्यारे विद्यार्थियों की आपको यहाँ पर यशोधर पंत बाबू की जो मानसिकता की बात कही गई है, और जो माता पिता अपने बच्चों के लिए कुछ कर नहीं पाते तो बच्चे उन्हें कोसते हैं, भला बुरा कहते हैं। तो ये इस प्रकार की मानसिकता या फिर माता पिता और बच्चों के बीच में विरोध की भावना प्रकट करने वाला ये लेसन है, इसे पढ़ना है। इसके बाद अब नेक्स्ट जो क्लास है अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।